हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं मछली के कुछ नए तरीके की रेसिपी लेके आई हूँ। तो आप सभी तो बहुत ही तरीके से बना के खाए होंगे, तो इस तरीके को ज़रूर अपनाइएगा। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे हाफ के जी के करीब मछली ले ली हूँ और मैं मछली को अच्छी तरह से धो के एक बर्तन में रख ली थी और उसके एक्स्ट्रे पानी को मैं अच्छी तरह से निचोड़ के बाहर कर दी थी। तो अब मैं डाल दी मछली में एक छोटी चम्मच के करीब नमक, एक छोटी चम्मच मैं इसमें डाल दी हल्दी पाउडर और दो बड़े चम्मच मैं इसमें डाल दी बेसन। तो बेसन को मैं डाल के इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। तो इसमें पानी वगैरह बिल्कुल भी ना रहने दें और इसे हल्के हल्के हाथों से मिला लें। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे मिला के रेडी कर ली हूँ। तो अब मैं इसे एक ढक्कन से ढक दूँगी और थोड़ी देर तक छोड़ दूँगी ताकि जो बेसन है वो अच्छी तरह से मछली में सेट हो जाए। तो मैंने यहाँ पे गैस ऑन करके कढ़ाई में तेल डाल दी थी और गैस की फ्लेम को मैं मीडियम में रखी थी। और ये देखिए फ्रेंड्स, तेल जो है वो गर्म हो गया है। तो मैं एक एक करके फ़िश को डाल के इसे फ्राई कर लूँगी। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच के करीब मूंगफली ले ली हूँ, इसका पेस्ट मैं बना लूँगी। तो मैंने यहाँ पे जो मछली डाले थे वो बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है। तो अब मैं इसे छान के निकाल लेती हूँ। तो और जो बची हुई है मछलियाँ मैं उसे भी छान के रेडी कर लूँगी। तो मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम में रखी हूँ और मीडियम में ही इसे अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक रेडी कर ली। तो अब मैं तेल में डाल दूँगी पिसे हुए दो मीडियम साइज़ के प्याज और प्याज को मैं गोल्डन ब्राउन होने तक भून लूँगी। तो मसाले में मैंने यहाँ पे लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट, एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक छोटी चम्मच काली मिर्च जीरे के पाउडर, स्वादानुसार नमक, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, सभी चीज़ों को मैं ले ली हूँ। और अब मैं प्याज में डाल दूँगी क्योंकि प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया था। तो अब मैं मसाले को डाल के दो मिनट तक भून लूँगी। तो गैस की फ्लेम को मैं मीडियम में ही रखी हूँ और ये देखिए दो मिनट हो गए हैं भुने हुए। तो अब मैं इसमें डाल दी जो पीसे हुए मूंगफली का पेस्ट था उसे। और पेस्ट डालने के बाद मैं इसे एक मिनट तक और भूनूँगी। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी एक चम्मच के करीब कश्मीरी मेथी के पत्ते। अगर ये ना हो तो आप मेथी के दाने को तवे पे रोस्ट कर लें, उसका पाउडर बना के इसमें डाल दें, उससे भी इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। और ये देखिए मैं फिर से थोड़ी देर भून ली। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी टमाटर का पेस्ट। और पेस्ट डालने के बाद मैं इसे फिर से दो मिनट तक भूनूँगी।
सो फ्रेंड्स, मसाले को जितना ज़्यादा भुनेंगे उसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा। और ये देखिए मसाले का कलर धीरे धीरे चेंज होते जा रहा है और मसाले तेल भी छोड़ते जा रहे हैं। तो इससे पता चलता है कि जो मसाले हैं वो बिल्कुल भुन के रेडी हो गए हैं और इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है। तो मैं मसाले को थोड़ी देर और भूनूंगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले भुन गए हैं। तो मैं इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल दूंगी और अच्छी तरह से इसे मिला लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले से उबाल आ गए हैं। तो मैं इसमें डाल दी एक छोटी चम्मच गरम मसाले का पाउडर, बारीक कटी हुई हरी धनिया पत्ती और इसे चलाते हुए मैं इसमें डाल दूंगी फ्राई किए हुए मछली। और मछली डाल के मैं थोड़ी देर इसे ग्रेवी के साथ पका लूँगी ताकि ये अच्छी तरह से ग्रेवी में सेट हो जाए। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ज़रूर घर पे ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और ये देखिए मछली बन के रेडी है। तो मैं गैस को बंद कर दी हूँ और एक बर्तन में सर्व की हूँ। कितना बढ़िया लग रहा है ना देखने में। So bye.